Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों आज के स्टूडियो में Madhya Pradesh police special science हम डिस्कस करेंगे। पार्ट फोर इसका रहेगा, पार्ट थ्री तक इससे पहले हम कवर कर चुके हैं, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या आप प्लेलिस्ट भी जाकर चेक कर सकते हैं। स्पेशली प्लेलिस्ट आपको इसकी मिल जाएगी। देखिए व्यापम के स्पेशल जो सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन पूछे थे उनको हम मोस्ट आईएमपी लेवल के एमसीक्यूज के माध्यम से क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं। फ्रेंड्स आपको बता दें, जेल प्रहरी, मध्य प्रदेश पुलिस, एसआई, एमपीपीएससी, इन सभी की टेस्ट सीरीज यहाँ पर आपको मिल रही है और अभी इन पे पूरे 50 परसेंट की छूट चल रही है। तो इसके लिए आपको हमारे coupon code R O Y J zero five zero को यूज करना होगा। ये अगर आप यूज करते हैं तो आपको 50 परसेंट की छूट मिल जाएगी। इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्काउंट का पूरा लाभ आप उठा सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन निकल कर आ रहा है, भोजन का पाचन होता है। देखिए भोजन का जो पाचन होता है ये कहाँ पर होता है, ये आपको कमेंट करके बताना है। ये जो क्वेश्चन है आपके लिए है, जल्दी से जाइए कमेंट करके बताइएगा। और टेलीग्राम ग्रुप और चैनल दोनों को ज्वाइन नहीं किया तो उनको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक उसके नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन है, द्रव्यमान एम का एक पिंड वेग वी से एक दीवार से टकराता है और समान वेग से वापस उछलता है, तो इसके संवेग में जो परिवर्तन होता है वो आपको बताना है। तो देखिए द्रव्यमान एम का जो कोई पिंड है वो वेग वी से दीवार पर टकराता है और समान वेग से वापस उस दीवार से उछलता है, तो इसके संवेग में जो परिवर्तन होता है उसका आपका सही जवाब रहेगा माइनस टू एम वी। यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब रहेगा minus two M V. Clear है, याद रखिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है, हवा में नियत ताप पर ध्वनि की चाल आपको बतानी है क्या होती है। तो देखिए हवा में नियत ताप पर जो ध्वनि की चाल है इसका आपका सही जवाब जो रहेगा वो दाब में परिवर्तन के साथ समान रहती है। तो दाब में परिवर्तन के साथ या सॉरी यहाँ पर दाब में जो है वृद्धि के साथ जो है समान रहती है। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन सही जवाब रहेगा, दाब में वृद्धि के साथ समान रहती है। क्लियर है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, संरचना के जो स्तर देखे जा सकते हैं आपको बताना है। तो देखिए संरचना के जो स्तर देखे जा सकते हैं ये बहुकोशिकी जो जीव होते हैं, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म, इनमें देखे जा सकते हैं। यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन सही जवाब रहेगा। देखिए बहुकोशिकी जीव वह जीव होते हैं जिनमें एक से अधिक कोशिकाएं होती हैं, उनको बहुकोशिकी जीव बोलते हैं। और बहुकोशिकी जीव बनाने के लिए इन कोशिकाओं को एक दूसरे को पहचान कर जुड़ जाने की जरूरत होती है। और बिना सूक्ष्म जीव के दिख सकने वाले लगभग सभी जीव जो है बहुकोशिकी होते हैं और केवल लगभग एक दर्जन ही कोशिकाएं जो है एक कोशिकी होती है जीव की है, बाकी जो बिना सूक्ष्म जीव से देखी जा सकती हैं, बाकी सभी जो है बहुकोशिकी जीव होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लकड़ी जो है उदाहरण है। तो देखिए लकड़ी इनमें से आपको बताना है किसका एक उदाहरण है। तो लकड़ी जो है अपारदर्शी होती है, यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन सही जवाब रहेगा, अपारदर्शी का एक उदाहरण है। और देखिए अपारदर्शी वस्तु के आपके बारे में बताएंगे कि अपारदर्शी वस्तुएं वे वस्तु होती हैं जो प्रकाश को स्वयं से गुजरने की अनुमति नहीं देती हैं, जिसमें से प्रकाश स्वयं आर पार नहीं गुजर सकता है, उसको हम अपारदर्शी बोलते हैं। अपारदर्शी वस्तु के अंतर्गत वो आती है। जब प्रकाश एक अपारदर्शी वस्तु को प्रकाशित करता है तो कोई भी बिजली नहीं गुजरती है और कई सामग्री अपारदर्शी इस माध्यम से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषाणु द्वारा जंतुओं में उत्पन्न होने वाला रोग आपको बताना है कौन सा है। तो इसका नाम है आपका मुख तथा खुर रोग। ये जो रोग है विषाणु द्वारा है, यानी वायरस से रिलेटेड ये रोग है, वायरस रोग है। एनिमल में ये होता है, तो मुख और खुर रोग आपका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय के कोष्ठों की संख्या आपको बतानी है कितनी है। तो देखिए आमाशय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है, तो यहाँ पर आपका चार सही जवाब रहेगा, ऑप्शन नंबर सेकंड फोर आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। देखिए और हम स्ट्रक्चर थोड़ा सा देख लेते हैं, यानी जो मनुष्य पाचन तंत्र है इसके बारे में थोड़ी सी चीज़ें आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें समझने वाली है, I hope को आपको पहले से पता भी होगा, अगर नहीं पता है तो थोड़ा सा देख लीजिएगा, आपको हो, हो सकता है बहुत सारी चीज़ें यहाँ से नहीं पता चल पाए। देखिए ये जो होता है ये आपका आमाशय होता है, इसके अलावा ये यहाँ पर ये आपका जो है यकृत दे रखा है, इसके अलावा पित्ताशय ये आपका होता है, वहीं आपका ग्रसिका ये जो आपकी नली दिखाई दे रही है ना, ये इसको ग्रसिका बोला जाता है, वहीं इसको ग्रसनी बोलते हैं। यहाँ पर जो नली ये जुड़ी हुई है ना, इसको ग्रसनी बोला जाता है। और सारी चीज़ें यहाँ पर ये मुख गुहा है आपकी ऊपर ऊपर, इसके अलावा ये आपकी ग्रहणी है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आमाशय अग्नाशय आपका दिखाई दे रहा है, ये आपका अग्नाशय है, और ये आपका यहाँ पर जो है ये सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही है। I hope सब कुछ आपको यहाँ पर मिल चुका होगा, तो आप पोस्ट करके भी देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं और बाद में आप जो है इसको अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयस्क में मौजूद रेत, चूना पत्थर, चट्टानी सामग्री जैसे अवांछनीय चित्त जो धरती की अशुद्धता को क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। तो देखिए अयस्क में मौजूद रेत, चूना पत्थर और चट्टानी सामग्री जैसे अवांछित जो धरती की अशुद्धता होती है, इनको हम बोलते हैं आधात्री। क्या बोलते हैं? आधात्री इनको बोलते हैं। आधात्री याद रखिएगा, आधात्री इनको बोला जाता है। और जिसे गेंग के नाम से भी जाना जाता है, गेंग, यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा है गेंग या आधात्री, दोनों नाम इसके हैं। और देखिए खदानों से प्राप्त जो अयस्क है इसमें अत्यधिक मात्रा में मिट्टी, रेत, पत्थर तथा अशुद्धियाँ पाई जाती है, इसे यहाँ पर आधात्री या गेंग बोलते हैं। अयस्क से इन अशुद्धियों को दूर करने की प्रक्रिया को क्या बोला जाता है, तो उसको हम बोलते हैं सांद्रण।
सांद्रण उसको जो है बोलते हैं, ये अभी आप याद रखिएगा। मानव में मेरु तंत्रिका की संख्या आपको बतानी है कितनी होती है। तो देखिए स्पाइनल नर्वस की जो संख्या होती है ह्यूमन बॉडी में वो यहाँ पर होती है, आपको बताना है इकतीस जोड़ी, यहाँ पर आपका सही जवाब रहेगा इकतीस पेयर, थर्टी वन पेयर, यहाँ पर आपका सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमोनिया के जलीय विलयन में क्या होता है? तो अमोनिया के जलीय विलयन में होता है यहाँ पर एन एच फोर प्लस, यहाँ पर आपको दे रखा है N H four plus three R O H, clear है, याद रखिएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम का उपयोग खाना पकाने के बर्तन बनाने के लिए किया जाता है। एल्यूमिनियम के निम्न गुणों में से कौन सा इसके लिए उत्तरदायी है? तो देखिए यहाँ पर जो उत्तरदायी है वो है आपका पहला तो हो जाएगा आपका यहाँ पर जो है अच्छी उष्मीता चालक इसमें होता है और इसके अलावा उच्च गलनांक बिंदु इसका होता है। तो यहाँ पर आपको कौन सा ऑप्शन मिल रहा है? यहाँ पर हमें मिल रहा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो कि आपका सही जवाब हो जाता है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। निम्न धातुओं में से कौन सा ठंडे और गर्म पानी के साथ प्रतिक्रिया नहीं करता है? तो इसमें से जो है आपका लोहा आयरन जो होता है, आयरन यानी एफ ई आपका सही जवाब रहेगा। ये जो होता है ठंडे और गर्म पानी के साथ में प्रतिक्रिया नहीं करता है। तो यहाँ पर आपका एफ ई सही होएगा और इसको हम हिंदी में बोलते हैं आयरन या फिर इसको लोहा, लोह भी बोल आप सकते हैं। निम्नलिखित गुणों में से कौन सा धातुओं में आमतौर पर दिखाई जो है नहीं देता है और इसका नाम है निसरता, डलनेस। तो यहाँ पर आपका निरस्ता जो है सही जवाब रहेगा, निरस्ता, थर्ड ऑप्शन डलनेस, यहाँ पर इसको भी आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तांबा पदार्थ किसके साथ अपनी चमक खो देता है और हरे रंग की परत बनाता है? तो देखिए तांबा जो है पदार्थ ये मूल कॉपर कार्बोनेट आपका सही जवाब रहेगा। मूल कॉपर कार्बोनेट कार्बोनेट ये जो है इसके साथ अपनी जो है चमक खो देता है और हरे रंग की जो परत है वो बना लेता है। तो फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर आपका रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी खाद्य श्रृंखलाओं में प्रथम कड़ी आपको बताना है कौन सी है। तो देखिए सभी खाद्य श्रृंखलाओं में प्रथम कड़ी होती है वो हरे पादप की होती है, हरे पौधे की होती है, ग्रीन प्लांट्स की होती है। थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। I hope का आपको सभी को ये तो पता होगा। एक किलोग्राम द्रव्यमान एक जूल की गतिज ऊर्जा रखता है, तब उसकी चाल क्या होगी ये आपको बताना है। तो तब उसकी चाल होगी one point four M S minus one. तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडा एसिड से आग कैसे बुझ जाती है? देखिए सोडा एसिड से आग जो बुझ जाती है वो हवा की आपूर्ति काटने पर जो है ये आग बुझ जाती है, यानी जो एयर की जो सप्लाई होती है वो कट जाती है, उसके माध्यम से जो है आग बुझ जाती है। तो सोडा एसिड का इसीलिए आग बुझाने में सहायक होता है। एक विद्युत अपघट्य है, तो देखिए विद्युत अपघट्य जो है उसमें से आपको बताना है, और ये होता है एक द्रव्य जो धारा का चालन कर सकता है, ये जो है एक विद्युत अपघट्य है।
जीन की संरचनात्मक इकाई बनी होती है, तो देखिए जीन की जो संरचनात्मक इकाई जो बनी होती है वो डीएनए की बनी होती है, डीएनए। तो यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन सही जवाब रहेगा। और डीएनए जीवित कोशिकाओं में गुणसूत्र में पाए जाने वाले तंतुनुमा अणु को हम बोलते हैं, उनको डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड अम्ल या डीएनए कहते हैं, आप याद रखिएगा। और देखिए यहाँ पर इसमें अनुवांशिक कूट निबद्ध रहता है। डीएनए अणु की संरचना घुमावदार सीढ़ी की तरह होती है और डीएनए एक अणु चार अलग अलग वस्तुओं से बना होता है जिसे हम न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो ये I hope का आपको पहले से पता होगा, नहीं पता है तो आप पता चल चुका है। जब एक वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के सीधे समानुपाती हुए है और इसे निम्न के साथ गतिशील कहा जा सकता है, तो इसे जो है नियत चाल के साथ यानी कॉन्स्टेंट कॉन्सेंट यहाँ पर स्पीड जो है सही जवाब रहेगा। क्लियर है, तो यहाँ पर आपका नियत चाल करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रेट बियर क्या है, तो ग्रेट बियर एक तारामंडल है। यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, तारामंडल ये है ग्रेट बियर, याद रखिएगा, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। फ्रेंड्स यहाँ पर टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस किए, एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आपको दिए। वीडियो I hope के आपको पसंद आया होगा, कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको रेगुलर मिलते हैं रहे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक लीजिए हिंद, जय भारत।